नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम क्या बातें करने वाले हैं, आइए शुरुआत करते हैं कक्षा 12वीं की भौतिकी। और इस विषय पर आपकी जो परीक्षा है उसकी पूरी तैयारी के लिए अभीप्सा ने एक नया प्रयास आप लोगों के सामने रखा है। ये प्रयास है cgboard का एग्जाम सीरीज, ठीक है। अगर आप हमारे प्लेटफॉर्म पर आते हैं तो आपको यही सीजी एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के नाम से मिलेगा और यूट्यूब पर भी आपको इसी नाम से ये सीरीज दिखाई दे रही है। अगर आप एप्लीकेशन पर जो है लॉगिन करते हैं तो वहाँ पर आपको शॉर्ट नोट्स, माइंड मैप और ये बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिलेंगी, वन टू वन मेंटरशिप मिलेगा, जिससे आपको अपनी तैयारी में भरपूर फायदा होने वाला है। लेकिन यदि आप यूट्यूब पर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप दो काम करें। पहला, हमारी जो है प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, क्योंकि वहाँ पर गणित, rasaayan, भौतिकी, jeev vigyan सारे विषयों पर जो है हम डिटेल में, और न सिर्फ कक्षा 12वीं के लिए बल्कि 10वीं क्लास के लिए भी ये सारे के सारे आपके कोर्स को कंप्लीट कराने का कार्य कर रहे हैं। इसके अलावा आप जो है, आ, वीडियो अगर सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आपको रेगुलर अपडेट्स मिलेंगे और उसके साथ साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करने से आपको एक कंपेनियनशिप का एहसास भी होने वाला है, जो बहुत अच्छा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हमारी विद्युत विभव एवं धारिता, और यहाँ पर जो है हम लोगों ने कुछ चीज़ें पहले वीडियो में डिस्कस कर ली हुई हैं और उसके बाद में कुछ और चीज़ें आज हम चर्चा पर क-, रखने वाले हैं। हम लोगों ने क्या-क्या देखा है, हम आज बात करेंगे कि विद्युत द्विध्रुव के कारण जो है विद्युत विभव कैसे निकाला जा सकता है। पहले तो हम याद कर लें कि विद्युत द्विध्रुव होता क्या है। यदि दो आवेश ऐसे हों जिन्हें बहुत ही कम दूरी पर एक दूसरे के पास रखा जाए तो उसे हम विद्युत द्विध्रुव कहते हैं। और इस विद्युत द्विध्रुव के लिए हमारे पास में दो स्थितियां हैं। पहला है अक्षीय स्थिति और दूस-, ये अक्षीय स्थिति और दूसरा निरक्षीय स्थिति। मतलब आपको अपना आवेश यहाँ पर, यहाँ पर जो है रखना होगा और यहाँ से विद्युत विभव धारिता निकालेंगे, या आपको अपना आवेश यहाँ रखना पड़ेगा और यहाँ से भी हम विद्युत विभव निकाल सकते हैं। अब ऐसी स्थिति में जो है हम क्या करेंगे भाई, अगर भाई ये डेरिवेशन जो है आप लोगों से ज़्यादा पूछा नहीं जाता है, लेकिन फिर भी यदि हो तो हमारा अप्रोच कैसा होगा इस बारे में बात करते हैं। यहाँ पर देखिए कि ये पहला विद्युत, पहला आवेश है और ये दूसरा आवेश है, और ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे कि यहाँ से जो है हम विद्युत विभव निकालेंगे और इसका मान V1 निकल जाएगा। V1 का मान क्या हो जाएगा, V1 का मान हो जाएगा K Q divided by R ऋण आर ऋण ए, क्योंकि इसको हम लोगों ने टू ए माना हुआ है। और उसी तरीके से विद्युत विभव दूसरे वाले का मान हो जाएगा के क्यू और यहाँ पर आर धन ए। और इसके बाद में हम दोनों को क्या करना है, इसको जोड़ देना है, तो V का मान हो जाएगा V बराबर V one धन we to और इस प्रकार से आपको यहाँ पर विद्युत विभव का मान पता चल जाएगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हम लोगों ने एक से अधिक आवेशों के लिए विद्युत विभव का मान निकालने की बात पहले कर ली है और हमें इसकी गणना करना आता है। आगे बढ़ेंगे और हम समविभव पृष्ठ के बारे में बात कर चुके हैं। ऐसे पृष्ठ जहां पर जो है प्रत्येक बिंदु पर विद्युत विभव का मान एक समान हो और जिसमें जो है किसी आवेश को एक बिंदु से लेकर के दूसरे बिंदु तक उसका जो है विस्थापन करने पर कोई कार्य ना करना पड़े, इसे हम समविभव पृष्ठ कहते हैं। ठीक है, इसके गुणधर्मों के बारे में हम लोगों ने चर्चा की है। क्या क्या है गुणधर्म हम लोगों ने देखे थे कि उसके प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान एक जैसा होता है, उसमें कुल किया गया कार्य शून्य होता है, फिर विद्युत बल रेखाएं हमेशा समविभव पृष्ठ के लंबवत ही होती हैं। फिर हम लोगों ने देखा कि प्रतिच्छेदन में कोई भी जो विद्युत बल रेखा है वो किसी आवेश आवेशित कण को हमेशा लंबवत ही काटती हैं, क्योंकि आवेशित कण हमेशा जो है समविभव पृष्ठ, मतलब एक चालक हो तो वो हमेशा समविभव पृष्ठ बनाता है। और फिर हम लोगों ने विभव प्रवणता की बात की थी, जहाँ पर हम क्या देख रहे थे, वहाँ पर हम लोगों ने देखा था E बराबर ऋण डी वी बटा डी एल, और इसके गुणधर्मों के बारे में भी हम लोगों ने चर्चा की थी। आगे बढ़ेंगे, आगे जो है हम खोखले गोले के अंदर के विभव के बारे में बात करते हैं। तो आइए हम एक खोखला गोला बनाते हैं और इस खोखले गोले पर जो है जब हम गाउस का प्रमेय लगाते हैं तो हमें तीन स्थितियां दिखाई देती हैं। पहला कि खोखले गोले के बाहर यदि जो है हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल रहे होते हैं और यदि इसका त्रिज्यीय दूरी आर हो तो हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मिलती है E बराबर के क्यू बटा आर का वर्ग। उसके बाद में यदि हम इसके पृष्ठ पर जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं और यदि इसकी तीव्रता स्मॉल are हो तो ई का मान होता है के क्यू बटा स्मॉल are का वर्ग। और अब जो है हम लोगों ने जो तीसरी स्थिति देखी हुई है, हम थोड़ी सी उसकी चर्चा करते हैं। यदि हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इसके अंदर निकालने का प्रयास करेंगे तो हम क्या देखेंगे कि गाउस का जो क्षेत्र है उसके अंदर कोई भी आवेश नहीं है, क्योंकि सारा आवेश इसके पृष्ठ पर फैला हुआ है। और गाउसीय पृष्ठ के अंदर यदि कोई आवेश ना हो तो हमें पता है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान शून्य हो जाएगा। और इस तरीके से हम लोगों ने क्या देखा कि यहाँ पर E का मान शून्य हो जाता है। अब हम बात कर लेंगे विद्युत विभव का। तो विद्युत विभव की बात करने पर हमें E का मान कैसे दिखाई देता है? भाई E बराबर dV बटा डी आर, और यहाँ से जो है हमको एक ग्राफ दिखाई देगा जहाँ पर विद्युत, देखिए विद्युत क्षेत्र के लिए जो है अगर हम ये ग्राफ बनाएं विद्युत क्षेत्र और त्रिज्या के लिए, या तो यहाँ पर देखेंगे कि जब तक जो है विद्युत क्षेत्र इसी गोले के अंदर शून्य होता है, उसकी सतह पर पहुंचते ही यानी पृष्ठ पर पहुंचते ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अधिकतम और उसके बाद में धीरे-धीरे ये कम होने लगती है। लेकिन यदि हम जो है यही ग्राफ बनाएं विद्युत विभव के लिए, तो हम देखेंगे कि विद्युत विभव के मामले में क्या होता है कि क्योंकि जो है यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य है तो यहाँ पर जो है विद्युत विभव में परिवर्तन का मान शून्य हो जाएगा और इस तरीके से इस पूरे गोले के अंदर विद्युत विभव का मान एक बराबर और वो जो है ऐसा होगा। जैसे ही हम त्रिज्या वाली दूरी पर पहुंचते हैं यानी कि इसकी सतह पर पहुंचते हैं, फिर जो है विद्युत विभव के मान में भी परिवर्तन होने लगता है। ये चीज़ें हम लोगों ने देखी। अब हम बढ़ेंगे आगे। अब हम क्या देखते हैं, धनात्मक और ऋणात्मक विभव कैसे होते हैं। हम लोगों ने देखा कि यदि हमारा स्रोत आवेश Q है और यदि ये धनात्मक है तो बाह्य बल द्वारा किया गया कार्य, बाह्य बल, हम बाह्य बल द्वारा जो है एक आवेश को इसके अंदर लाकर डालेंगे और इसलिए बाह्य बल द्वारा किया गया कार्य U बराबर K Q Q बटा आर इसके बराबर होगा। और यदि जो है हम विद्युत विभव का मान देखेंगे तो ये हो जाएगा के क्यू बटा आर. लेकिन यदि ये ऋणात्मक आवेश हो तो बाह्य बल को एक धनात्मक प्रेक्षण आवेश को जो है पुश करने की यानी कि धक्का देने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि जो स्थिर विद्युत बल है वो स्वयं ही ये कार्य कर रहा होगा और इसलिए जो है हमको यहाँ पर ऋणात्मक वैल्यू मिलेगी। तो इससे जो है हमको दिखाई देता है कि कब धनात्मक और कब ऋणात्मक विद्युत विभव हमें दिखाई देता है। बढ़ेंगे हम आगे और आगे क्या देखते हैं कि चालक के अंदर की स्थिर विद्युत के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। पहली बात यह है कि जब भी जो है कोई चालक किसी बाह्य विद्युत क्षेत्र के संपर्क में आता है तब क्या होता है कि विद्युत बल रेखाएं जो है यहाँ तक तो आती हैं, लेकिन फिर हम क्या देखते हैं कि प्रेरण के सिद्धांत के कारण यहाँ पर विद्युत विभव के विपरीत जो है सारे के सारे ऋणात्मक आवेश इकट्ठे दिखाई देंगे और यहाँ पर जो है सारे के सारे धनात्मक आवेश, क्योंकि वो इस विद्युत बल रेखा की विपरीत मतलब की दिशा में जो है चलते होते हैं, इसलिए अब इसके कारण जो है हमको किसी चालक के अंदर विपरीत दिशा में बराबर मात्रा में विद्युत क्षेत्र की को जो है के उत्पन्न होने की स्थिति नजर आती है और यहाँ पर से भी जो है हमको आगे फिर विद्युत बल रेखाएं दिखाई देंगी। और इस प्रकार से हम क्या देखते हैं कि किसी चालक के अंदर विद्युत बल रेखाएं कैसी होती हैं, नहीं होती हैं, या फिर इसके अंदर का विद्युत क्षेत्र शून्य होता है। पृष्ठ पर स्थिर विद्युत क्षेत्र कैसा होगा, तो पृष्ठ पर क्योंकि सारा का सारा आवेश जो है पृष्ठ पर ही हमें दिखाई देता है, इसलिए किसी भी चालक के पृष्ठ पर विद्युत क्षेत्र का मान जिस क्षेत्र में उसे रखा गया है उसके बराबर होगा। फिर हम देखेंगे कि बद्ध और स्वतंत्र आवेश क्या होते हैं। किसी परमाणु के नाभिक से बंधे हुए जितने भी आवेश होते हैं जो बाह्य विद्युत क्षेत्र लगाने से अपने पर, परमाणु से बाहर नहीं निकल सकते, उन्हें हम बद्ध आवेश, और ऐसे आवेश जो बाह्य कक्षा में हों और किसी विद्युत क्षेत्र के संपर्क में आने पर अपना परमाणु छोड़कर जा सकते हैं, उन्हें हम स्वतंत्र आवेश कहते हैं। फिर चालकों के भीतर एवं बाहर विद्युत क्षेत्र के बारे में हम लोगों ने पहले ही बात कर ली, और पृष्ठ पर अतिरिक्त आवेश की बात करेंगे तो ये केवल प्रेरणा की स्थिति में होता है, और यदि जो है पृष्ठ पर जो है हम आवेशों का घनत्व बढ़ा दें तो फिर वह परावैद्युत सीमा जो होती है माध्यम की, उस सीमा तक जो है वहाँ रहते हैं और फिर अपने माध्यम को तोड़कर उसमें भी विद्युत धारा का प्रवाह कर लेते हैं। तो ये बातें हम लोगों ने देख ली। हम अगले वीडियो में विद्युत धारिता के बारे में बहुत सारी चर्चा करेंगे और उसके बाद में हम देख रहे होंगे कि किस प्रकार से पूर्व प्रश्न पत्रों में हमसे इन टॉपिक्स के ऊपर जुड़े हुए प्रश्न पूछे गए हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।